राम राम साथ, जै सेखावाटी, जै राजस्तान, भारत माता की जै आज सेखावाटी में हमारी टीम जै वीपी मीडिया ग्रूप की ग्यानतीरत यात्रा है और इस ग्यानतीरत यात्रा में मेरे साथ हैं सम्मानेज सिये मनीश अग्रवाल जी जो जुन्जुनों की सामाजिक, राजनितिक, सांशकर्तिक, धार्मिक, आर्थिक, राजनितिक सभी प्रस्तितियों को बहुत अच्छी तरह के से जानते समझते हैं और उनके बारे में विशेश रूप से अपनी राई भी रखते हैं आपके पिता जी सम्मान ये, ब्रज किसोर जी अगरवाल साब इस इलाके के संग के बहुत वरिष्ट कारे करता रहे बहुत सारे सामाजिक और धार्मिक पुनरजागरण के काम उन्होंने किये और इसके साथ ही, अब उनकी इस्मर्ती में राईष्ट इस्तर का माधव सेवा सम्मान विशेश रूप से दिया जाता है और इसके साथ बहुत सारे और भी कहीं सारे कारे करमों से आप जुड़े हुए हैं तो आएए इन से बात करते हैं, सारी चीजें करमश रहे इन से जानेंगे सबसे पहले तो आपका जेवीप मेडिया गुर्प में बहुत स्वागत है धन्य बाद आपको यहां पर पदान नहीं में हर्दिक स्वागत राभिनिन देन जिस तरिके से जुझञूनु के बारे में बात करें जुझञूनु का education system जुझञूनु का culture जुझञूनु का पहलू में कहीं ने कहीं आपको त्याग का एक भाव रहेगा, यहाँ पे विरांगनाओं की भूमी है, सतित्व की भूमी है, और यहाँ पे जितने भी सेट साहुकार हुए, उन्होंने भी अपने त्याग से, अपने समर्पन से, जुन्जुनों से भार निकल के, अपनी महनत स एक अपना मुकाम बनाया और वापिस कहीं ने कहीं देश को अपने मातर भूमी को उनोंने वापिस लुटाया तो यह जो भाव है यह त्याग का भाव है तो उस भाव के कारण यह पूरे जीले के अंदर जो एक भाव है उसके कारण यहाँ पर समाजिक रूप से, सेक्षिनिक रूप से और आर्थिक रूप से अगर हम बाकी जीले के तुलना करें तो जुनुनु जीला एक अलग रूप एक अलग प्रभाव रखता है। आपने वेल सेटल भी है। जो सहयोग उससे में मिला तो उन्होंने अपने जीवन में सोचा कि मैं को जब सिक्षा से मेरे को मनोबल मिला, मैं को बल मिला। और उसके कारण आज मैं जिस लेवल पर पहुंचा हूँ। तो अगर मैं को मानव कल्यान करना है, तो मैं को सिक्षा के अंदर ही लोगों को भाव देना है और उसी से समास का उत्थान हो सकता है। तो इसलिए जब वो संग के आदेश के अनुसार जब 65 में जुझुनु में आये, तो उन्होंने जो समास कल्यान के कारे किये, तो यहाँ पे उन्होंने सबसे बड़ा प्रभाव रखा या सबसे जादा कारे किया, वो सिक्षा के छेत्र में ही किया। और सिक्षा के अंदर जो यहाँ से जुझुनु से जो पुराने टाइम पे जो महाजन समास के लोगग जब वैपार करने के लिए कलकता, बंबई या नोर्थिस्ट में गए, तो वहाँ पे उन्होंने यह देखा कि सिक्षा से ही आगे बढ़ा जा सकता है। तो उस टाइम पे जब 18-19 सेंचुरी में जब वैपार करने गए, अंग्रेजों के परभाव में आये, तो उन्होंने भी यही सोचा कि हम अपने एरिया में जाके सिक्षा के परभाव को बढ़ाएंगे, तभी यहाँ पे 1895 में के अंदर राजपुतना सिक्षा मंडल करके एक ट्रस्ट बना, और उसके अंदर उन्होंने गाउं-गाउं के अंदर स्कूले बनाई, तो जब आजादी का समय आया, तो आजादी के समय यहाँ पे 256 स्कूले हुआ करती थी, और तीन महा विदाल्य होते थे, तो एक जुन-जुनुच जगे के अंदर तीन महा विदाल और 256 स्कूल होना, यह इसी बाकत का परिचायक है कि हमारे जो सेट साहुकार, जिन्होंने कलकता में रहके कहीं पे भी, स्किल डवलोप्मेंट का जो आज की सरकार की सोच आ रही है कि हमें स्किल डवलोप्मेंट होनी चाहिए, तो उन्होंने उस समय सोचा था कि 19-20 सदी मे कि हमारे आम लोगों का स्किल डवलोप्मेंट होना चाहिए, इसलिए यहाँ पर उन्होंने सिक्षन संस्ताइए खोले, और उसके कारण यह परभाव है कि आज के तारिक में राजस्तान का सबसे सिक्षित जीले के रूप में जुन-जुन को जाना जाता है, और यहां के लो जुन-जुन के अंदर एक जाट समाज से निकल के वेक्ती, अमेरिका के अंदर प्रॉफेसर बना, तो उसी सिक्षा का यह एक पिताजी ने जिस तरीके से सिक्षा की लो जगाई, सेठों को भी आपर उन्होंने सलह कदी की एजुकेशन के लिए इन्वेस्टमेंट किया जा देखें, उन्होंने जो प्रकल्प यहाँ पे खड़े किये और जिन प्रकल्पों के अंदर उन्होंने सिक्षा का कारे करने की कोशिश की, तो मेरा तो अध्रहम यही बनता है कि मैं उन्ही संस्ताओं को जितने भी सेक्षनिक संस्ता है या यहाँ पे सेक्षनिक रूप से औ उतना देने की कोशिश करते हैं और उसी अनरूप वहाँ पे जहां पे भी नेतिक रूप से किसी रूप में भी उनको किसी भी लेवल का कोई सपोर्ट चाहिए होता है वो हम लोग प्रतान करते हैं पिताजी के स्मर्ते में आप राष्ट्री पुरुषकारों का आयोजन भी करते हैं उनकी क्या रूप रेखा होती है किसे उद्देश प्रेलना के साथ हो आयोजित के जापे हैं पिताजी के नाम से जो एक टस्ट बनाया ब्रिस्रिमिती पन्यास इसमें समाजिक कार्य के कई चीजे की जाती है और जंचेतने के कार्य के जरूरी है उस पकार के कार्य को हम लोग लेते हैं और उसी की कड़ी के अंदर एक पुरुषकार राष्ट्रियता के भाव से राष् संग को समाज के मुख्य दारा में अनेकोly परकल्पों के साथ जोड़ने का परयास किया और उनीग की प्रेढ़ना थी कि मेरे पिताजी ने यहां पर जो कार्य किये वहाँ पे एक लेवल तक वो successful भी हुए और उनके प्रेणा पुरुस थे तो हमारे पिताजी के यादगार के रूप में अगर हम लोग उनको सही मानने में सरधांजली जो अरपित कर सकते हैं तो उनके प्रेणा पुरुस को ही हम समानित करेंगे तभी ही हम लोग उनको सही मानने में सरधांजली दे पाएंगे तो इसलिए मेरे पिदा जी के नाम से जो ट्रस्ट पनाया तो उसमें जो राष्टे पुरुषकार हमने जी दिया क्योंकि राष्टे वेक्तित्य थे गुरुजी तो उनके नाम से एक माधव सेवा सम्मान कारेक्रम हम लोग करते हैं और इसके इंदर राष्टेता के भाव से ऐसे कारे करने वाले वेक्तियों को चीनित करके उनको एक लाख रुपए का कैश पुरुषकार और चांदी का साइटेशन और सिरिपल दे के हम लोग समानित करते हैं एक लाख रुपए का पुरुषकार जो माधव सेवा सम्मान ब्रजे इस्मर्ती प्रण्यासी तो उसके माधव से अब तक किन किन लोगों को आपने पुरुषकार दिया है और किन व्यक्तितु के करकमलों से उसको प्रदान किया गया है पिताजी का देहान 2009 में होने के बाद 2011 में पहला पुरुषकार हम लोगों ने किया था और इस किंदर सेखावाटी के लाल और उस समय विशंदु परिशत के अंतरास्टी अध्धक्स रे धोगपती विश्नुहरी डालमाजी को पहला पुरुषकार दिया गया था और इस पुरुषकार को देने के लिए उस समय ततकालिन लीडर ओफ अपोजीशन नेता प्रतिपक्ष लालकिशन जी अडवानी जो एंडिय के चेर्मेन भी थे वो इस पुरुषकार को देने के लिए जुन्जुनु आये थे दित्य पुरुषकार हमने पंजाब केसरी अखवार के संपादक रहे अश्वनी कुमार जिनोंने अपने पंजाब केसरी अखवार के माध्यम से हिंदुत्य की लेखनी को बढ़ाये था उसको हमने दित्तय प्रुषकार से समानित किया था और उसमें हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री रहे और भारी उध्योग मंत्री रहे शांता कुमार जी उस प्रुषकार को देने के लिए आये था तिरत्य पुरुषकार राष्टे चेतना के कार्य में लगी साधवी रितमराजी दीदिमा को हमने पुरुसकार दिया था खावत इस पुरुषकार को देने की जिन जिन आए अब आगे पांचवाँ पुरुषकार समहरों भी आयुजन के जाने की रूप रेकाया इस साल में होना है संभागी इस साल अभी हमने मानने मुख्यमंत्री भजनलाल जी से समय मांगा है और अगर उनका अभी यह समय मिल जा है और अगर वो कारिकरम में दोनों की डेट्स का अगर समयोजन हो जाता है तो हाली में जल्दी हम लोगे कारिकर करने वाला है इसके साथ ही जुन जुन का अभी अब उपचुनाओ भी यहां पर होने वाला है संग में पार्टी में आपका बड़ा प्रभाव है लोग राई सामाने चर्चा है कि आप बड़ी भूमी का बीजेपी की राजनिती में रखते हैं किस रोप में देखते हैं उपचुनाओ में बहुत सारे नेता यहां पर हैं लेकिन बीजेपी लंबे समय से जीत नहीं रही तो देखे बीजेपी का जीतना या हारना कंडिरेट के ओपर ड 2017 में इसी प्रस्तिती के अंदर चुनाव था और उससे में ततकालीन मुख्यमंती भैरो सिंग जी शेखावत ने एक चैलेंज को लेते हुए यहाँ पर चुनाव को रखा था और उस चुनाव के अंदर विजयता भी हासिल हुए थे तो ऐसा नहीं है कि हम लोग अगर सही प्र पर मंतन कर रही है और समाज के कई जो प्रारूप हैं वो भी अपने अपने सुझाव सब जगे रख रहे हैं और किस प्रकार से कैसे इस आने वाले सुनाव को हम लोग एक चैलेंज के रूप में लें और यहाँ से भाजपा का कमल खिले जो कई सालों से नहीं हो पाया हम उस इस बार बीजेपी या संग या आपके दरिश्टी कौन में कोई सहर के संजिदा या इस बार एक तरह से नहतागिरी सेटकर कोई एक सामान आदमी जिसमें चाहिए व्यापारी हो सोसल वरकर हो कोई धार्मिक सामाजिक संस्ताओं से जुड़े वे लोग हो उनको आगे लाने कि समय के अभाव में करेज नहीं आपाता और उस समय रहने वाली जो प्रस्तिती होती है जो दिखने वाले चेहरे होते उनमें से ही किसी एक पडाव किया जाता है बट मेरा राजनेतिक रूप से नहीं मेरा परसनल रूप से मानना है कि ऐसे ज व्यक्तियों को हम लोगों को आगे समाज में लेकर आना चाहिए जो एक समाज में आगे आने वाले ब्लूपरिंट को रख सकें कि हमें जुन्जुन जीले के लिए यह जुन्जुन सहर के लिए क्या करना है आज जुन्जुन एक उस मुकाम पर कड़ा है कि जब उसको एक लॉंचर चाहिए जब जिस बेसिस पे वो एक डालोप सीटी के रूप में डालोप कर सके हमारी निकटता जिस रूप से दिल्ली से है और जैपूर से निकटता है हम क्यों ना NCR के लेवल का डालोप में जुन जुनू में ला सके और इस विचार के साथ में ऐसा कोई विजनरी नेता या समाजी कारेकरता या ध्योगपती या कोई भी या धार्मिक नेता भी करकर कोई इस पकार का भाव लेकर आता है तो मेरा मानना है कि कहीं न कहीं जुन जुनू की जनता जो प्रोग्रेसी रूप में सिक्षित जनता है उस भाव को आगे लेगी और आगे जाके नया एक आयाम पैदा कर सकते हैं इसके साथ ही जुन जुन के और डेवलाप्पेंट के लिए या यहां की जो सामाजिक समझ है आर्थिक उन्नती है उसके लिए और कोई आपकी तरब से सुझाओ देखे अध्योगिक रूप से प्रबल संभावना है जुन जुन के अंदर है और अगर राजनितिक रूप से सरकारी तंतर के अंदर अगर इस चीज को सपोर्ट मिलता है तो यहां जुन जुन के अंदर विकास का नया आयाम किया जा सकता है जैसे भी हाली के अंदर सालों के जो गौर्मेंट की साइलेंट पॉलिसी के अंदर आप देखेंगे तो जुन्जुनु के अंदर सबसे बड़ा ग्रीड पावर स्टेशन जसरापूर के अंदर डॉलप हुआ है और जो सी एंजी लाइन का जो है उसका भी एक जंक्षन जो है जुन्जुनु के पास मे ही एक गाउं के इंदर डॉलप हुआ है तो जब सी एंजी आपके पास पाइप रूप से पहुंच रही है तो ध्योगों को एनरजी जो में इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट होता है वह आपके डॉर स्टेप पे है और उस मुकाम से अगर कोई सोचा जाए तो यहां पे छोट चोटे एंसिलीरी इंडेस्ट्री की बहुत संभावना है और मेरा लगता है कि कहीं न कहीं सरकार इस रूप में सोच रही है और आने वाले समय में इसके ओपर बहुत काम करेगी आप रानी सती मंदीर के वेवस्थापन समीति से विसेश रूप से जुड़े बहुत सारे और भी सामाजक संस्ताउं से जुड़ेव हैं किस तरीके का मैनेज्मेंट रता चाव सती, चेडी मोली सती, सिकसरिया सती ऐसे कई बड़े-बड़े मंदिर है और इन मंदिर के जो लोगबाग जो जुड़े हैं वो कहीं ने कहीं पूरे भारत वर्ष में या विश्व में अपने इन मंदिरों को कुल देवी के रूप में पूछते हैं और उनका आना-जाना जुन-जुनू इस मंदिर के अंदर परिवारिक रूप से होता है तो अगर प्रसाशन उन लोगों को फैसिलिटेट करें तो जिस प्रकार से उज्जैन के अंदर या वारानासी में या और भी ज़स सब जगये प्रसाशनिक रूप से अगर इंफरस्टेक्चर या उन लोगों को एक थोड़ा से सपोर्ट किया जाए तो ये मंदिर जो है एकनॉमिक सेंटर के रूप में डवलप हो सकते हैं और समावेसी विकास के लिए मंदिर के अंदर फोकोस होना बहुत जरूरी है और इससे समावेसी के और हर धर्म के लोगों को फायदा मिलता है जैसा मैं बता सकूँ कि हमारे रानी सती स्कूल के अंदर हिंदू के अलावा बाकी धर्मों की भी बच्चियां वहाँ पे free of cost पढ़ रही है वहाँ पे कई ऐसे जो काम हैं वो हर धर्म के लोगों को मिल रहे है तो वहाँ पे किसी भी पकार का उस पकार का भेदबाव नहीं है तो इसका मतलब होता है कि कहीं पे भी जो एक बड़ा विकास होता है बड़ा प्रकल्प होता है उससे समाज के हर पहलू के अंदर लोगों को फायदा मिलता है और उसका जितना विकास होगा तो उतना ही जुनुणू के विकास से उसका समावेस होगा तो यह थे हमारे बीच में सियमनी सक्रवाल जी जिन्होंने जुनुणू के सामाजिक आर्थिक राजनितिक सांशकर्तिक पूरे वेभव पर बात की और बहुत सारी सुझाव दिये हैं निशित रूप से सेखावाटे में जुनुणू को शिरमोर बनाने के लिए रिसके विका के लिए आप सब के सुझाव सादर आमन तरीत है